बोट ने लॉंच कर दिया है अपने एरडॉप्स 155, इनकी जो लॉंच प्राइस है वो सिर्फ 1200 रोपीज है और इस प्राइसिंग को देखते हुए इसमें कुछ एक दो मुझे इंट्रेस्टिंग फीचर्स मिले हैं, जो भी तक किसी दूसरे ब्रैंड या फिर दूसरे टीड इसमें मुझे सिम्लर प्रैस में देखने को नहीं मिले, तो सब कुछ बताता हूँ एरडॉप्स 155 के बारे में, लेकिन अगर आप चैनल पर पहली बार आये हो, तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा कुछ इससे तरह की वीडियो को देखने के लिए, कुईकली अगर इसमें पर बॉक्स कॉंटेंट देख लें, तो बोट एरडॉप्स 155 का बॉक्स कुछ इस टाइप से देखने को मिल जाता है, इसके कुछ फीचर्स भी यहां पर हाइलाइट किये गया है, इसको ओपन करते हैं, तो अंदर में, एक्चुल में जो है, वो केस देखने को मिलत ढगता है, TWS का फार पक् Xiang, ठोड़े सी दिफरेंट है, फोड़े सी ठोड़े सी प्रिमियम लग रही है यहां पर दो बॉक्स मिलते है, ओर यहां पर यहां पर यूजर मैनूइला अलख सा बॉक्स दिया गया है, यहां पर धीर साराumbs पेपपयक मिलता है, एक बोट का स्टे कर दिया गया है और पहले वाले बॉक्स में इसमें एक्चुल में इसकी चार्जिंग केबल है इस बार रेड एंड ब्लैक कलर में है थोड़ी सी प्रेमियम यह लग रही है दिखने में और दूसरे बॉक्स में एयर टिप्स हैं तो टू पेर यहां पर एयर टिप्स भी मिल जा यहां पर मिलती है एक इंडिकेशन लाइट बॉटम में मिलता इसका टाइप सी का पोर्ट और बैक साइड में मिलती है एक फिसकल की जिसको प्रेस करके आप इसको रिसेट या फिर पेरिंग मोड में इंटर करा सकते हो यहां पर किस काफी चोटे साइज में है बाकि अगर इनके बट्स को देखोगे तो यह भी प्लास्टिक बिल्ड के साथ में है यहां पर इसका टच कंट्रोल मिलता है यह पेक इंडिकेशन लाइट है बाकि एर्स में की फिटिंग काफी यादा प्रॉपर आती है और एर्स में परफेक्टली फिट भी हो जाते हैं लंबे टाइम तक पहनो तो इर्स में पेंड नहीं होता क्योंकि यह सच में काफी हलके हैं बाकि कुछ इस टैपस इनको केस में रख सकते हो अब इसका जो मैगनेट है वो स्टॉंग है बहुत ज्यादा लूज नहीं है तो एक्सिदेंटली यह केस से बिल्कुल भी नहीं न तो केस अगर एकपाल फिल चार्ड गर फुल चार्ज है तुसमें 40 सीरा का बैटर्ल आफ मिलता है और ये यह बर्ड चार्ज को भी सपोर्ट करता है तो अगर इसको सिर्फ आप 5 मिनट चार्ज करो तो यहां पर 60 मिनट का पले टायम मिल जाता है तो बैटर्ल लाइफ इसमे सच में काफी बढ़ी हैं देखनी को मिलती है और ये बड्स आते हैं 10mm driver के साथ में और by default इसमें board signature mode भी मिलता है तो अगर आप इसमें कोई music सुनते हो तो sound quality काफी crisp and clear मिलती है जैसे vocals, instruments, tribles वगरा ये काफी clear मिलेगा और इसमें जो bass है वो भी काफी बढ़ियां मिल जाता है खास करके ये जिस price में launch हुआ है उसके according इसकी sound quality बहुत ही बढ़ियां मिलती है मैंने इनको लंबे time तक use किया है तो अगर music को अगरा सुनते हो तो ears में pain नहीं होता है लंबे time तक music सुनते time पर पर ऐसा भी नहीं है कि इसमें जब आप music सुनते हो तो वो ears में चुभे ये कोई भी problem इसके अंदर में नहीं है तो यहाँ पर overall जो sound quality है वो काफी बढ़ियां मिल जाती है in birds की इसके अलाबा इसमें in-ear deduction वाला feature भी मिलता है तो music जो है automatically play pause हो जाता है जैसे कि अगर इन birds को ears में आप लगाओगे तो music play हो जाएगा और ears से इन birds को निकालोगे तो music pause हो जाएगा तो यह वाला भी feature इन birds के अंदर में देखने को मिलता है बाकि अगर इन TWS का use करना चाहते हो gaming के लिए तो यह 65 millisecond की low latency offer करते हैं तो casual gaming इसमें बढ़ियां हो जाती है मैंने इसमें bgmi play करके देखा तो तहीं यह दा latency पता नहीं चलती है casual gaming के लिए यह recommended रहेंगे लेकिन अगर आप इनको calling purpose के लिए भी देखना चाहते हो तो बता दू इसमें quad microphone का setup है याने की 4 microphones मिलते हैं तो ENX technology के साथ में आते हैं तो background noise को भी यह reduce करते हैं तो आपको एक demo देता हूँ इसके quality का idea लग जाएगा और अभी आप जो audio सुन रहे हो वो both ear drops 155 TWS के microphone से जारी indoor में मैं हूँ एक fan चल ला है और background में थोड़ी बहुत noise है तो आपको इसके microphone की quality का idea लग जाएगा वैसे calling purpose के लिए मुझे फिलाल इसके microphone की quality सही लगी है बाकि आप comment करके बता सकते हो बाकि अगर safety side से बता हूँ तो इसमें IPX4 की rating मिलती है यानि कि यह water resistant है अगर sweating हो जाती है लेकिन इसकी जो launch price है वो सिर्फ 1200 रुपीज है तो आप इसको first sale में खरीज सकते हो आपको 200 रुपए का यहाँ पर basically discount देखनी को मिलेगा अब ये birds जिस price में आते हैं उसमें से कुछ features unique मुझे लगे जैसे की in-ear deduction जनरली इस price में देखनी को नहीं मिलता है वोला features के अंदर में मिल जाता है battery life इसमें बड़ियां मिल जाती है और sound quality भी इसकी काफी बड़ियां है और ये birds काफी हलके हैं तो लंबे time तक भी इनको पहन सकते हो थोड़ा सा unique design भी मिलता है इसके case का अगर आपका interest हो इन birds को खरिदने के लिए तो आप Flipkart या फिर boat की website से खरिज सकते हो link में description में दे दूँगा तो मैंने almost सब कुछ cover कर दिया Adops 155 के बारे में इसके अलाब अगर आपके अभी भी कोई confusion query हो इस TWS को लेके तो comment करके पूछ सकते हो मैं मिलता हूँ आपसे अगले वीडियो में